जहां साल 2023 में भारतीय क्रिकेट टीम का वनडे का विनिंग रिकॉर्ड 100% है। पहले श्रीलंका को 3-0 से हराया, अब न्यूजीलैंड को भारत ने बीती शाम को 3-0 से मात दे दी है। तो इस कॉम्बिनेशन में अगर भारतीय क्रिकेट टीम अपने करंट खिलाड़ियों के साथ ही वर्ल्ड कप के बड़े मैदान पर उतरे, अगर इसी फॉर्म के साथ भारत को वर्ल्ड कप में उतरना पड़ सकता है, तो इन सभी खिलाड़ियों में से क्या होनी चाहिए भारत की वर्ल्ड कप जीतने की परफेक्ट प्लेइंग 11, उसके बारे में करेंगे बातचीत। क्या मोहम्मद सिराज को मिलेगी जगह या उमरान मलिक की रफ्तार को दी जाएगी प्राथमिकता? बल्लेबाजी के लिए मिडल ऑर्डर में सूर्य कुमार यादव या श्रेयस अय्यर, बड़े सवाल खड़े होते हैं। लेकिन करंट फॉर्म के हिसाब से भारत के लिए बेस्ट वर्ल्ड कप की प्लेइंग 11 क्या हो सकती है, क्या है आपकी राय इसके बारे में, वो सब जानने के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
मिशन वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया की तैयारी जोरों पर है। Rohit की अगुवाई में भारत ने साल का दमदार आगाज किया है। पहले श्रीलंकाई टीम को Rohit ब्रिगेड ने रौंदा और अब न्यूजीलैंड के खिलाफ भी भारत ने क्लीन स्वीप किया है। तीन मैचों की वनडे सीरीज में तीन जीरो से न्यूजीलैंड का सफाया करके टीम इंडिया वनडे क्रिकेट की नंबर वन साइड भी बन गई है, जिसके बाद अब वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम की दावेदारी और भी मजबूत नजर आने लगी है। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने वनडे में शतकों का सूखा भी खत्म कर दिया है। shubmangill का बल्ला आग उगल रहा है और Virat the run machine Kohli अपने पुराने अवतार में लौट चुके हैं। उधर हार्दिक पांड्या गेंद और बल्ले दोनों से धमाल मचा रहे हैं, तो वहीं मोहम्मद सिराज से लेकर शार्दुल और उमरान मलिक से लेकर मोहम्मद शमी की चौकड़ी तेज गेंदबाजी ने तहलका मचा रखा है। कुलदीप यादव की शानदार वापसी से स्पिन डिपार्टमेंट भी मजबूत हो चला है। यहाँ से मिशन वर्ल्ड कप में भारत के बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद अब जग गई है। वर्ल्ड कप की तैयारियों के लिहाज से भारत के पास अभी पर्याप्त समय बाकी है। टीम इंडिया को यहाँ से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन वनडे मुकाबले खेलने हैं, फिर वेस्टइंडीज का दौरा करना है, इसके बाद एशिया कप में अपनी दावेदारी पेश करनी है और फिर वर्ल्ड कप से ठीक पहले एक बार फिर कंगारुओं का सामना करना है। ऐसे में वनडे वर्ल्ड कप के लिए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा शॉर्टलिस्ट किए गए 20 से 25 नामों को आजमाकर वर्ल्ड कप से पहले Rohit एंड कंपनी अपनी प्लेइंग इलेवन को फाइनल कर लेना चाहेगी। हालांकि अभी के हालातों में वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन की तस्वीर लगभग साफ हो चुकी है। जहां एक नजर अगर 2023 वर्ल्ड कप के लिए प्रिडिक्ट प्लेइंग इलेवन पर डालें तो फिलहाल ओपनिंग पोजीशन के लिए भारत के तीन दोहरे शतक वीर यानी Rohit गिल और ईशान किशन की तिकड़ी स्क्वाड में मौजूद होगी। लेकिन Rohit और गिल पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे, जबकि ईशान को एक बैकअप ओपनर के अलावा बैकअप विकेट कीपर के रूप में प्राथमिकता मिल सकती है। वहीं इस टीम में किंग कोहली, श्रेयस अय्यर और उपकप्तान हार्दिक पांड्या का खेलना पक्का है। ये तीन भारतीय टीम के मध्यक्रम की बागडोर संभालते नजर आएंगे। तीनों ही बल्लेबाज शानदार फॉर्म में हैं और वर्ल्ड कप जैसे बड़े मंच पर इनके होने से टीम इंडिया की ताकत तीन गुना बढ़ जाएगी। वहीं पर स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा भी तब तक अपनी फिटनेस हासिल कर लेंगे और अपने हरफन मौला खेल से भारतीय टीम के स्क्वाड को बैलेंस देंगे।
जबकि प्लेइंग इलेवन में केएल राहुल बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज की भूमिका निभाएँगे। इसके अलावा जसप्रीत बुमराह की वापसी से भारतीय टीम की तेज गेंदबाजी का मसला हल हो सकता है। बुमराह और सिराज की जोड़ी अपने दिन पर विपक्षी टीम को ढेर करने का मादा रखती है। वहीं पर उमरान मलिक की रफ्तार बड़े से बड़े बल्लेबाजों के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है, जबकि स्पिन डिपार्टमेंट का दारोमदार कुलचा यानी कुलदीप और चहल की जोड़ी पर होगा। लेकिन इनमें से कोई एक ही वर्ल्ड कप की फाइनल प्लेइंग इलेवन में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो पाएगा और अभी परफॉर्मेंस के हिसाब से कुलदीप यादव चहल के मुकाबले दौड़ में आगे चल रहे हैं। वैसे दोस्तों, आपके मुताबिक वर्ल्ड कप के लिए क्या होनी चाहिए भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें।